पहले आपको यह समझना पड़ेगा इसलिए मैं कह रहा हूं कि यह यहां पर जो हम बता रहे हैं ना यह आपको Google में नहीं मिलेगा YouTube में नहीं समझना पड़ेगा तो यहां पर आपको प्रॉपर अपने दिमाग को बिल्कुल ओपन करके सुनना पड़ेगा तब जाके आपको समझ में आएगा जेनेटिक चेंज कैसे होता है यह अगर आपको समझ में आ जाए तो आपको पता चल जाएगा कि क्रोमोजूमल डिफेक्ट को ठीक कैसे कर सकते हैं तो इतनी बात दोनों को को रिलेट करें जेनेटिक्स को बदला कैसे जाता है अगर आपको यह समझ में आ जाए तो आप जेनेटिक्स को बदल सकते हैं ठीक है ना अगर यह समझ में आ जाए तो तो क्रोमोजूमल डिफेक्ट को आप चेंज कर सकता है अ तो गर्दन लंबी हो गई जराव मनगे उसका जेनेटिक स्चेंज हो गई टाइम के साथ सब्सक्राइट आता है ऐसा डार्विन केता है मगर हजारों सालों से हमारे देश में कर्म नियम प्रधानगता है कि कहते हैं आप जितना जोर लगाएंगे ना उसके जैसा जोर लगाएंगे उसके इसाप से जनेटिक बदल जाया हुआ है है ना कर्म कैसे करते हो काम कैसे करते हो जोर लगाते हो ना तो कर्म का मतलब जोर लगाना है ना तो जोर लगाने से जनेटिक चेंज होता है वही जेब क्यों हजार साल से कर्मनियम प्रधानता है है कि नहीं है तो जोर लगाने से जनेटिक्स बदलता है कि इसी को फिर आप घुमा फिरा के इधर उदर की लाइंगर्ज में कुछ भी बोल दो एंवायर्मेंट चेंज होगा तो आपका जोर ज्यादा लगेगा या कम लगेगा उसक क्या एंवायर्मेंट बदलने से जनेटिक्स होता है होता है मगर वहां भी आप जोर लगाने की वज़े से होता है ना तो हम मूल कारण पर आ रहे हैं कि हां पर आ रहे हैं रूट कारण जड़ पर आ रहे हैं जोर लगाने से जनेटिक्स बदलता है कि बात समझ में आगी सभ लगाता है तो कुमभख genetics को change करने का सबसे powerful उत the genetics को हम जोर लगाके change कर सकते हैं तो क्या जोर लगाके हम chromosomal defect यानि genetics को change कर सकते हैं क्या एक ही बात है कि कर सकते हैं 100% कर सकते हैं अच्चा Modern Science भी इस बात को अब मानता है जए Modern Science भी इस बात को अब मानते नहीं मानते ते क्योंकि Modern Science का कोई बडूशा नहीं है पाँक थोछ ऐल बात है गई ऑpayer इए एक इंशान हर तोइच देर अप्नी बात ब्लू होता है कि नहीं होता अगर सांस हर तीन साल पान कि लिःता तो अभी साइंस को और ग्रो अप करना है डियर आइंस है अभी सही साइंस में आना उसको तो अभी modern science क्या कहता है और इसको मैं पता है क्या बोज़ता हूं के तो साइन्स को घरवापसी करनी है ठीक है ना असली science में आ है तो अब जब modern science यह कह रहा है कि 99% of your genetics can be changed and this is called as epigenetics E-P-I epigenetics यह आप Google करके पढ़ सकता है मगर उनको अभी मालूम नहीं है कि genetics form change कैसे कर सकता है तो वो genetic engineering जबर्दसी genetics को change करने की कोशिश में लगे हुए है ठीक है ना वो दुबारा से गलत हो जाएगा अभी हमने food को change कर दिया hybrid genetically modified बना दिया हमारा शरीर इस वज़े से ठीक नहीं रहे पा रहा one reason for infertility is you are eating chemical medicine and then second the food changed food sorry यह दी करने से ना बलून उड़ना लग जाते है तो क्या genetics change हो सकता है इसे epigenetic कहते हैं जो genetic engineering अभी modern science कर रहा है it's a forced change in the nature forced change प्रकृती में जोर जबस्ती का change हमेशा नुकसान लाता है natural change हमेशा फाइदा करता है तो कुम्भक एक natural तरीका है genetics को change करने के यानि epigenetic trigger मैं कहता हूं कुम्भक को कुम्भक का दूसरा नाम क्या है epigenetic trigger यह वो trigger है जिससे कि आपका chromosomal defect बिलकुल ठीक हो सकता है और कोई तरीका है कोई और तरीका नहीं है कोई क्योंकि यही हजारों सालों से हम बोल रहे हैं कर्म नियम कर्म का नियम है जोर लगाने से genetics बदलता है तो जोर लग जाइए अपना genetics बदल दीजिए